हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं निर्मल और आप सभी का आपके अपने प्लेटफॉर्म Unacademy पे स्वागत करता हूं। Let's crack Rajasthan exams. तो बच्चों, आज हम जानेंगे इस वीडियो में कोरोना वायरस और क्या है janta curfew, ये किसने दिया है, ये कब लागू होगा, इसका पालन कितने घंटों तक करना है, ये कौन सी तारीख को लागू होगा, ये सारी की सारी चीज़ें आज हम इस वीडियो में देखेंगे। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है और इस वीडियो को जितना शेयर कर सको आप उतना करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को में ये जागरूकता फैले। और इस वीडियो को आप अंत तक देखें, बहुत सारी अच्छी अच्छी जानकारियाँ आपको मिलेगी इस वीडियो में। तो भाई कोरोना वायरस आप सभी को पता है बच्चों, भारत में ही नहीं पूरे विश्व में ये वायरस का प्रभाव दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। बहुत सारे मरीज इसकी चपेट में आ रहे हैं और दिन ब दिन ये संख्या बढ़ती ही जा रही है और बहुत सारे मरीजों की जान भी जा चुकी है और बहुत सारे मरीज हॉस्पिटल में एडमिट भी है। तो ये जागरूकता फैलाई है हमारे प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी ने, जिन्होंने 19 तारीख 2020 को अपनी स्पीच दी है, उसमें ये सारी की सारी चीज़ें उन्होंने बताई है। तो भाई उन्होंने क्या बताया है कि रविवार 22 मार्च 2020 को janta curfew का पालन करना है। 22 मार्च 2020 रविवार, ये तारीख याद करना बच्चों, करंट अफेयर में ये तारीख आएगी। 22 मार्च 2020 रविवार को हमें janta curfew का पालन करना है। क्या है janta curfew, कितने घंटों का होगा? तो बच्चों मैं बता दूं आपको, janta curfew आ सकता है एग्जाम में, what is janta curfew. Janta curfew क्या है? जनता के लिए जनता के द्वारा खुद पर लगाया गया कर्फ्यू। जनता के लिए जनता द्वारा खुद पर लगाया गया कर्फ्यू, ये इसकी डेफिनेशन है। और ये 14 घंटे का होगा बच्चों, और टाइम भी क्या होगा, 7 बजे से लेके रात को 9 बजे तक। और हमारे प्रधानमंत्री जी ने क्या दिया है इसमें, कोई भी नागरिक घरों से बाहर ना निकले, ना सड़क पर जाए और ना ही मोहल्ले में या सोसाइटी में इकट्ठा हो, अपने घरों में ही रहे। पर हाँ, जो आवश्यक सेवाओं से जुड़े हुए हैं उनको तो जाना ही पड़ेगा, क्योंकि उनका बहुत बड़ा दायित्व होता है अपने कंट्री के लिए, अपने देश के लिए सेवा करना। भाई एक पुलिस अफसर है, उसकी छुट्टी नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि हम जब घर पे हैं, हम जब बाहर निकलेंगे, जब कोई धाराएं लगती है, भाई राजस्थान में भी धारा लग गई 144 की, वो धाराएं लगती है, तो कोई उल्लंघन ना करे इसलिए पुलिस को तो जाना पड़ेगा। हॉस्पिटल बंद नहीं हो सकते, कोई अफसर है उसको जाना पड़ेगा। तो ये सारी की सारी चीज़ें, आर्मी बंद नहीं हो सकती, तो ये सारी की सारी चीज़ें उनका क्या है, दायित्व है, बहुत बड़ा दायित्व है। अपने पीछे वो लोग खड़े है ना, हम आज जिंदा है तो उन सब की वजह से जिंदा है, तो उनको उनका दायित्व पूरा करना पड़ेगा। लेकिन एक नागरिक होने के नाते हम क्या कर सकते हैं, हम कहीं ना जाएं और ना ही देखने जाए कि कौन बीमार है और कौन नहीं बीमार। दोस्तों 22 मार्च 2020 को हमारा ये प्रयास, हमारे आत्मसंयम, देश हित में कर्तव्य पालन को संकल्प एक मजबूत प्रतीक होगा। 22 मार्च 2020 को janta curfew की सफलता इसके अनुभव हमें आने वाली चुनौतियों के लिए भी तैयार करेंगे। तो बच्चों, एक देश का सेवक बोल रहा है। अब जैसे हम छोटे-छोटे प्रोटेस्ट होते हैं उसमें हम लोगों को सपोर्ट करने लग जाते हैं, पर ये तो बहुत बड़ी विपदा है, ये हर कंट्री में विपदा आ रखी है। तो हमारा देश का सेवक, प्रधान सेवक हमें बोल रहा है कि भाई इस कर्तव्य का पालन करो। तो भाई अपने जब छोटे-छोटे प्रोटेस्ट का पालन करते हैं तो ये बहुत बड़ी विपदा है, तो इसको हमें पालन करना चाहिए। इसका उद्देश्य क्या है, ये सारी की सारी चीजें अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि इसका उद्देश्य ये सब क्या है। तो भाई चौदह घंटे के janta curfew का परिणाम क्या होगा ये हम आपको बताने जा रहा हूँ। यद्यपि एक स्थान पर कोरोना वायरस का जीवन काल बारह घंटे का है और janta curfew चौदह घंटे के लिए होगा, इसीलिए सार्वजनिक क्षेत्रों के स्थान जहां corona फैल सकता था उन स्थानों पर कोई नहीं होगा। मतलब जहां पे corona फैल सकता है उन स्थानों पर कोई होगा ही नहीं, क्योंकि सब लोग कहाँ होंगे, घर के अंदर होंगे, जिसमें श्रृंखला टूट जाएगी, जिसके कारण इसकी क्या हो जाएगी, श्रृंखला टूट जाएगी, जो फैलने का रोग है वो क्या हो जाएगा, टूट जाएगा। तो इस janta curfew के पीछे का आइडिया बहुत ही शानदार है। नरेंद्र मोदी का, मोदी जी का जो आइडिया है वो बहुत ज्यादा शानदार है। यह एक ड्रिल समान होगा। यदि निकट भविष्य में अधिक समय तक की आवश्यकता भी होगी तो भी हम सभी इसके लिए तैयार रहेंगे। मतलब janta curfew और भी लगाना पड़ेगा तो भी हम तैयार रहेंगे। बच्चों ये हमारे लिए लड़ाई है, हमारे द्वारा लड़ाई की जा रही है। ये ये एक संदेश है बच्चों, ये एक संकल्प है, ये एक संघर्ष है आपदा से लड़ने का। जो आपदा आई है उससे लड़ने का ये क्या है, एक संकल्प और संघर्ष, और ये एक देश सेवक का संदेश है जो हमें पालन करना है। तो भाई सभी लोगों से अनुरोध है कि इसका जो व्यक्तिगत या ग्रुप के माध्यम से इस वीडियो को जितना ज्यादा हो सके उतना ज्यादा शेयर करो, ताकि हम कोरोना वायरस से बच सके, हमारा देश उससे बच सके। और यदि हमारा देश बच जाएगा तो जो भी और भी देश के जो लोग हैं वो भी इस janta curfew का पालन करेंगे, ताकि उनका देश भी सुरक्षित रहे। तो बहुत ही बढ़िया आइडिया है, बहुत शानदार ये जो पहल की जा रही है नरेंद्र मोदी मोदी जी से, तो हम भी उसका क्या करेंगे, पालन करेंगे। और इस रविवार को 22 मार्च को 14 घंटे के लिए हम घर में ही कैद रहेंगे बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट है। और भाई ये वायरस है, कोई भी वायरस आ सकता है, तो ये वायरस के प्रति इतनी अच्छी पहल की जा रही है, तो मैं आप सभी से अनुरोध करूंगा कि इसका पालन करो। आप इसको अपने घरों में भी बताओ, अपने फैमिली मेंबर्स को भी बताओ, फोन करके दस लोगों को भी बताओ, ताकि वो लोग भी और भी दस को बताएंगे। तो ऐसे कड़ी जुड़ती जुड़ती जाएगी और बहुत ज़्यादा लोग क्या होंगे, इसका फायदा उठा सकेंगे। तो आप सभी ने जाना कि कोरोना वायरस janta curfew क्या है, ये कितने घंटे तक लगेगा, ये चौदह घंटे तक लगेगा, ये रविवार को लगेगा, इसका डेफिनेशन क्या है, ये भी आपने जाना इसका डेफिनेशन कि जनता के लिए जनता द्वारा खुद पर लगाया गया कर्फ्यू, ये इसका डेफिनेशन है बच्चों, एग्जाम में आ सकता है। 22 मार्च 2020 को 7 बजे से लेके सुबह और रात के 9 बजे तक ये कर्फ्यू लगाना है। इसका पालन सभी लोग करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इस वायरस को हमें रोका जा सके। तो बच्चों आपने जाना janta curfew इन सब के बारे में, तो उम्मीद करता हूँ आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगेगा और आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करेंगे। आज के लिए इतना ही बच्चों, मिलते हैं हम कल। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।